गुरुजी आप सुरुख्षा कर्मी क्यों रखते हैं और रत पर ही क्यों बैठते हैं? किस पर बैठते हैं? रत लग रहे है तुझे यह फाइवर की बनाई हुए डेकोरेशन है और यहां तक आप कहते हैं सुरुख्षा कर्मी तो यह सिवदार जितने भी हैं, जितने भी चारों तरफ ये आपकी समाल के लिए मुख्यता लगाये जाते हैं हमें कई वार स्वालों का जवाब दिया कि बड़े-बड़े अवतार हुए श्री राम जी, श्री कृष्ण जी उनके पास बहुत बड़ी सेना थी बहुत बड़ी सेना नरायनी, उनका शैद नाम था, नरायनी सेना बहुत जबरदस था तो गुरु पीर पेगंबरों ने जब लोहा लिया उनके पास थी बुराईयों से हम तो एक अधने से फकीर हैं उनके पास इतनी बड़ी संक्या में बगवान होते हुए भी उनके पास सेना थी तो एक फकीर के पास कुछ लोग अगर आके खड़ जाते हैं और आपकी निगरानी करते हैं तो इसमें बताइए क्या परेशानी है, क्या मुश्किल है और ये देश का जो राजा होता है उसको लगता है कि भी ये बुराई चुड़वा रहे हैं लोग इस पे दांत पीश रहे हैं ये बुराई क्यों चुड़वा रहा है सासंगत का कोई नुकसान न करे तो इसमें ये लोग हमारे निगा में सिवादार हैं आपकी निगामें सुरुक्षा करमी